नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों अभी मैं HDFC BANK का RESULT देख रहा था। उस RESULT से अभी हमको कुछ खास मतलब नहीं है क्योंकि मैंने आपको वो स्टॉक को रिकमेंड नहीं किया है, लेकिन उस RESULT को देखने से हमें काफ़ी कुछ चीज़ें पता चलती हैं उस ग्रुप के बारे में। कमाल का RESULT आया है, PROVISIONING कम हुई है, इसलिए जो प्रॉफिट है वो तेईस, बाईस, तेईस परसेंट के आसपास बढ़ा है, जो कि कमाल का फिगर होता है। आपको पता है एक ब्लू चिप कंपनी जब बाईस तेईस परसेंट की ग्रोथ देती है ना, ये कमाल की बात होती है। और मैं इस RESULT को देख करके काफ़ी खुश हुआ हूँ। आपको हो सकता है कहीं थोड़ी सी मतलब ये कमी दिखाई दे, बैंक ने PROVISIONING अगर कम की है तो आगे इसको बढ़ा देगा। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि एनपीए को लेकर के HDFC BANK बहुत स्ट्रिक्ट है और वो अच्छे से हैंडल करना जानता है, इसीलिए इस कदम को मैं छोटे से भी संदेह के दायरे में नहीं रखना चाहता। आराम से बैंक हैंडल कर सकता है अपने एनपीएस को। उन्होंने अगर कम की है PROVISIONING तो ऑफकोर्स सी बात है वो अपने बैंक को लेकर के पूरे कॉन्फिडेंस में है कि एनपीए आगे उतने अच्छे तरीके से हैंडल किए जा सकते हैं। अब आपको मैं एक स्टॉक बताऊंगा जो इस महंगाई के दौरान खरीदने लायक है। महंगाई के दौरान मैं बात कर रहा हूं, इस महंगाई में बैंकिंग सेक्टर से आपको मैं बचने के लिए बोलता हूं, प्योरली आपको बचना ही चाहिए। एफएमसीजी से भी बचने के लिए आपको बोला गया है, पहले ही वीडियो अपलोडेड है, I hope आपने उसको देखी होगी। अब बात कर लेते हैं महंगाई की। दोस्त महंगाई भारत में किस कदर बढ़ चुकी है, पूरे दुनिया में किस तरह किस कदर बढ़ रही है वो तो आपको पता ही है। गोल्ड खरीदने की सलाह आपको काफ़ी दिन पहले दी गई थी। अभी जहां पर मैंने आपको रिकमेंड किया था गोल्ड खरीदने को, वहां से सोलह सत्रह परसेंट ऊपर है। और गोल्ड अगर सोलह सत्रह परसेंट ऊपर है, इसका मतलब हमने कुछ कमाल की इन्वेस्टमेंट करी हुई है, क्योंकि एक सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में अगर आप पंद्रह सोलह परसेंट बना लेते हो एक छोटे टाइम फ्रेम में, that's less than one year, तो ये कमाल का नंबर होता है। अब मैं आपको एक स्टॉक रिकमेंड करने जा रहा हूं जो इस महंगाई के दौरान खरीदने लायक है। नाम है स्टॉक का HDFC AMC। आप लोग बोलोगे कि सर मेरे पास पहले से है, तो यार मेरे कहने पे एक परसेंट क्वांटिटी ऐड कर लेना, अगर मन हो तो एक दो शेयर मेरे कहने पे भी खरीद लो। क्यों बोल रहा हूँ अब ध्यान से सुनिएगा। वैल्यूएशन इस पर कोई शक नहीं किया जा सकता क्योंकि स्टॉक ऊपर से गिरा हुआ है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, दो हज़ार इसके लिए बहुत बड़ा सपोर्ट है। इन केस बाजार में तीन चार परसेंट की गिरावट आती है और यहाँ पाँच छः सात परसेंट की गिरावट आ जाती है, वो कमाल का लेवल होगा फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर्स के लिए इस स्टॉक को एक्यूमुलेट करने के लिए, खरीदने के लिए। जिनको क्वांटिटी ऐड करनी है वो दो हज़ार के आसपास इसको स्टेबल होते हुए देखें, तुरंत क्वांटिटी ऐड कर लें। स्टेबल होने का मतलब है कि दो तीन दिन वहाँ पर वो समय बिता ले। जिनको HDFC group से परहेज है वो Aditya Birla Sun Life AMC भी खरीद सकते हैं, इनका भी वैल्यूएशन काफ़ी अट्रैक्टिव है, लेकिन उसके केस में साइज और क्वालिटी का थोड़ा सा यहाँ पर इशू है, वो आपको अपने हिसाब से समझना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Aditya Birla Sun Life mutual fund की क्वालिटी खराब है, बस HDFC के कंपेरिजन में पीछे आ जाती है, इतना आप ध्यान रखिएगा। महंगाई के केस में मैंने इस स्टॉक को क्यों रिकमेंड किया उसको मैं समझाऊंगा। पहले ये समझ लीजिए कि HDFC AMC गिर क्यों रहा है। पहले तो महंगा वैल्यूएशन, दूसरा बाजार को लेकर के लोगों में अवेयरनेस बढ़ी है, खासकर सोशल मीडिया के तहत, ये एक बड़ा कारण है। कुछ टॉप लेवल से वहाँ पर चेंजेस भी किए गए हैं, जैसे कि टोटल एक्सपेंस रेशियो में, ठीक है, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है इनकी रेवेन्यू में डेंट देने के लिए। बाकी ओवरऑल अगर मैं आपको बताना चाहूँ, जिस हिसाब से लोगों का पार्टिसिपेशन म्यूचुअल फंड्स में स्टॉक मार्केट में बढ़ा है, उस हिसाब से इनका रेवेन्यू नहीं बढ़ पाया और मार्केट इस चीज़ को बहुत नेगेटिव लेती है। लेकिन मैं एक बात मान के बैठा हूँ कि HDFC group अगर HDFC BANK के RESULT को अच्छे से मैनेज कर सकता है तो HDFC AMC भी उसको संभालेगा। आपको इस पर ध्यान देना है क्यों लोग आएंगे इसकी तरफ।
महंगाई के केस में, क्योंकि लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है और इन्वेस्टमेंट का एक अल्टरनेट ऑप्शन म्यूचुअल फंड है, आपको ये बात तो पता ही है। टोटल एक्सपेंस रेशियो क्या होता है ये मैं कभी और समझाऊंगा और क्यों सेबी ने उस पर कैप लगाई। लेकिन एक एंगल से देखोगे तो आपको एक बात पता चलेगी, उससे इनके जो रेवेन्यूज़ हैं उनमें डेंट पड़ा है। लेकिन दूसरे एंगल से अगर आप देखना चाहोगे तो ये अलग अलग स्कीम्स निकाल सकते हैं और जो हाईएस्ट लेवल है एक्सपेंडिचर का, एक म्यूचुअल फंड कंपनी कितना पैसा लेती है खर्चे के रूप में एक बंदे से, मतलब कि मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ म्यूचुअल फंड में, मुझसे जो पैसा लिया जा रहा है, अगर मुझे किसी भी एएमसी में उसकी वैल्यू समझ में आती है कि चलो यार इस भाई साहब को, इस फंड मैनेजर को मैं इतना पैसा देने के लिए तैयार हूँ, तो बिल्कुल ऐसी कंपनियाँ ग्रो करती हैं क्योंकि उनके mutual fund managers mutual fund को अच्छे से मैनेज करते हैं। तो ओवरऑल एक नटसेल में अगर बताना चाहूँ HDFC AMC क्यों एक बेटर बाई है, तो भाई साहब महंगाई का कॉन्ट्रा प्ले है, अच्छे से बाद में समझाऊंगा, ठीक है। एक्सपेंस रेशियो मैनेज किया जा सकता है, ग्रुप कमाल का है, वैल्यूएशन भी हमारे लिए रीजनेबल है, क्वालिटी टॉप नॉच है, नए इन्वेस्टर को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, बहुत बड़े सपोर्ट के आसपास अवेलेबल है, दो चार पाँच परसेंट की गिरावट भी आपके लिए बेटर बाई लेवल दे देगी। ध्यान रखिएगा इस स्टॉक पे। गोल्ड कब आपको खरीदने के लिए बोला गया था वो वाली वीडियो जरूर जा करके देख लेना। और इन चार दिनों की छुट्टी में आपके लिए कमाल कमाल की वीडियोज़ रिकॉर्ड की गई हैं, आई होप आपने उनको जरूर देखा होगा। जिनको तरीके से सीखना है उनके लिए मस्ट वॉच प्लेलिस्ट अवेलेबल है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप मुझसे अग्री नहीं करते हो जरूर अपनी राय दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और अगर एग्री करते हो तो फिबोनाची आपको कहाँ पर इन्वेस्टमेंट का लेवल दे रहा है उसको जरा सा डिकोड करना, फिबोनाची वाली वीडियो देख करके पहले ही चैनल पे अपलोडेड है। जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। वीडियो पसंद नहीं आई तो डिसलाइक कर देना, पसंद आई तो लाइक कर देना। जल्दी मिलेंगे, आपका आभार, नमस्कार।